हेलो बच्चों तो बात करने जा रहे हैं रैंक बुष्टर का अगला नम्मर खुशी के बात ये है जो ये क्वेश्चन भेजे जो बच्चे वे बहुत सारे बच्चे बात तो बहुत अच्छा अच्छा बनाते हैं लेकिन पढ़ाई के नाम पर जीरो है इसलिए आप क्वेश्चन भेजें ताकि ये लगे जो हमको पर रहे हैं और आप क्वेश्चन भेजने के चकर में कुछ न कुछ परहेंगे ही बस जरुवत है जो पर के उस बात को क्या करें आप? रिवीजन करें तो चलिए देखते हैं, यह जे इमेन का question है, which of the following has most acidic hydrogen? यानि हमसे कहा जा रहा है जो इस में से कौन most acidic hydrogen है? तो सबसे पहले acid hydrogen का बात कर लेते हैं, जैसे ही हमसे कहा जाए, acid hydrogen तो हम यह समझेंगे, जो कोई भी substance release करता है, donate करता है, remove करता है H+, यानि क्या बोलिएगा? donate H+, अब जो जितना आसानी से H+, को release कर दे, जो जितना आसानी से H+, को release कर दे, हम कहेंगे उसका acidic nature उतना ही जैदा है, दूसरी बात हम यह कहेंगे, जदी H+, release करने के बाद जो conjugate base का stability होगा, द्यान दीजे, यानि acidic strength है, acidic strength है, directly proportional stability of conjugate base, conjugate base, यानि यह conjugate base का stability बहुत ही जैदा हो, तो ACD का strength भी जैदा होगा, देखिए, अभी अभी एक बच्चे बहुत अच्छा कॉमेंट किये, कॉमेंट सब लोग आप देखेंगे, तो साइट आपको लगेगा क्या, जो वे बच्चा बहुत बिद्वान है, क्या समझे, और मैं मानता भी हूँ, जो बिद्वान होगा, समझे ना, लेकिन किस में बिद्वान होगा, जानते हैं, बात बनाने में, क्योंकि मेरे पास, खास के जो पढ़ने वाला बच्चा है उसी को मन लगेगा जो नोटंकी करने वाला है पिता जी को ठकने वाला है दिखावटी सो करने वाला है उसको मेरे पास मन नहीं लगेगा समझ रहे हैं बात को यानि कोता ही नहीं मन लगेगा क्यों क्योंकि औरों की तरह मैं ताली बजाने में अमरिका इंगलाइंड दुनिया का सबसे तू अच्छा आदमी है ये कहने में विश्वास नहीं रखता हूं मेरा काम सिर्फ और सिर्फ हकीकत को दिखाना ये नहीं जो सपना दिखा करके और आपसे लूटना लेकिन आज कल 99% तो बेकुफों का भंडार बना हुआ है क्या समझे इसलिए जो है उसको वही अच्छा लगता है ये बात अच्छा लगना सबसे समभब नहीं है और जिसको वह बात अच्छा न लगे वह जेई और नीट जरूर क्रेक करेगा और जो उसको बात बनाने में अच्छा लगे उस सब दिन वैसा ही खोजता रहेगा समझ गया इसलिए जो कोई भी मेरा ये कॉमेंट पढ़े होंगे उस बिद्वान बच्चे का तो उस बिद्वान बच्चे का पूरा कुंडली हम बता देते हैं जो जिसको हम पहचान भी नहीं रहे हैं सोच लीजिए उस मेरे पास कितना किस कर्टोगोरी का बच्चा होगा जो पर रहा होगा हाँ जिसको हम पहचानते हैं और वे बच्चे जदी कुछ बोले तो उस पर हम क्या करेंगे ठिंक करेंगे सोचेंगे लेकिन जिसको हमको पता भी नहीं जो ये मेरे पास पर भी रहा था क्यों क्योंकि जदी वैसा होगा तो मेरे सामने टिकेगा नहीं समझ गया है वो कोना पकरे हुआ रहेगा वहां पे जा करके गा वाह बहुत अच्छा पढ़ाई हो रहा है समझ रहे हैं तो चलिए बात कुछ भी हो आप अपना देखना है हमको बात करना है यहां मोस्ट एस स्ट्रेंथ जो है डिरेक्ली प्रपोर्शनल कंजूगेट बेस कंजूगेट बेस समझ रहे हैं या यह कहा दें एनाइन या क्या कहा दें एनाइन यानि एनाइन का इस्टेबिटी जितना ही जैदा होगा उसका एसिडिक स्ट्रेंथ उतना ही जैदा होगा तो चलिए हम नोन तो 3 हैक जै नोन तो हैक जै नोन मतलब कितना कारवन बच्चों हैक मतलब 6 कारवन तो 2, 2, 4 और 2, 6 ठी और तीसरा पोजीशन पे O, N, E किसमे लगेगा तो कितन जैसे देखिए होता है क्या कुछ क्वेश्चन ऐसा होता है जो एक क्वेश्चन के सहरे बहुत सारे बात को पहचानना होता है तो यहाँ पे यह जो आप देख रहे हैं इसके सहरे यह भी पहचान लिया जाता है जो यह नोमनेक्लेचर जान रहा है कि नहीं जान रहा है तो ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, यानि तीसरा नमबर पे किटोन है और किटोन में ही O N लगता है अब यहाँ पे हाइडोजन हम लोग रख दें समझ गया है यहाँ हाइडोजन लगा दें सभी जगा होगा अब उतना टाइम टेकिंग नहीं करेंगे फिर 2, 4, hexane, dion एक, दो, 3, 4, 5, 6, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 4 दूसरा पे लगा दीजिए किटोन और चौंथा पे लगा दीजिए किटोन और फिर सभी जगा हैडोजन होगा फिर इसी तरह से C में चलिए बात करते हैं तो C में भी hexane, dion इसमें भी है, कितना कितना पे, दूसरा पे, फिर कितना पे, पांचमा पे समझने हैं बात को, चलिए इस, इसके बाद D नमबर में देख लीजिए, वे भी hexane होगा है तो दूसरा पे लगाईए और तीसरा पे लगाईए ठीक, अब यहाँ पे, हमको क्या बात करना है, most acidic देखते रहिए, समाई लगेगा, लेकिन आप अगदम जो है, सो बहुत अच्छा हो जाईएगा चलिए, यहाँ पे यह functional group है, और functional group से directly attached carbon को alpha carbon कहते हैं तो यह alpha carbon, यहाँ भी alpha carbon, यहाँ भी alpha carbon, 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 alpha carbon है आपको hydrogen remove करना है, कहां से, alpha carbon से, क्यों hydrogen remove करना है, alpha carbon से तो सबसे पहले तो रट जाईए, जो alpha carbon से attached hydrogen more acidic होता है, पहले यह, यानि कुछ point हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, डिरेक्ट याद करना पड़ेगा, अब क्यों, तो यह सारा बात क्यों का होगा, लेकिन पहले याद कर जाईए, अब यहाँ पे देखिए, गौर से देखिएगा, यह जो किटोन है, यह minus i group, और minus i group तो electron को खीचेगा अपने तरफ, जैसे ही खीचेगा, तो यहाँ पे जो ह है, यह positive charge बनेगा, यहाँ भी क्या होगा, positive charge बनेगा, और जिस कारवन पे positive charge होगा, उसका electronegativity बढ़ जाएगा, और जदी electronegativity बढ़ता है, तो hydrogen आसानी से release हो जाता है, H plus की रूप में, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, एक ही ketone है, मतलब एक ही minus i है, और यहाँ पे कितना 2-2 minus i है, यहाँ भी कितना 2-2 minus i है, और minus i तो acidic strength को बढ़ता है, यहनि हम का देते हैं, जो acidic strength जो होगा, acidic strength यह directly proportional minus i minus m, और inversely proportional, inversely proportional plus i plus m, तो जदी इतना हमसे यह पता है, जो minus i acidic strength को बढ़ता है, तो इतना तो c-or हो गया, जो a answer नहीं होगा, क्यों? क्योंकि a में cable minus i एक group है, और इस तीनों में minus i का एक से अधिक है, अब चलिए आगे बात करते हैं, यह बात clear हो गया, अब यहाँ तीनों में देखिए, तीनों में इसमें जब देखेंगे, तो इधर से भी alpha hydrogen हटाईए और इधर से भी, तो यहाँ हटाईएगा, तो minus, फिर यहाँ पे इस तरह से यह minus, clear है, ऐसा, ठीक, अब आगे कारवन नहीं दे रहे हैं, अपना देते र pH 2 minus, अब at a time एक जगा देखना है, लेकिन हम लोगों के पास समय कम होने के कारण, जो है हम फटा-फट क्या करते हैं, आपको यह समझाने का कोशिस कर देते हैं, समझ रहे हैं बात को, यानि समय कम के कारण, ताकि लेंदी न हो जाए, इसलिए जो बीना पढ़ने वाला भी क आप जानते हैं, जो जैदे संसार में बीना पढ़ने वाला है, पढ़ने वाला की संख्या तो नगन्य है, बहुत ही कम है, जैसा कि कॉमेंट से पता चल लहा है, तो चलिए, यहाँ पे अब देखिए आप, यह जो आपका minus है, यह इधर भी जा सकता है, और इधर भी जा सकत यहाँ पे यह काम करने लगा, minus M की तरह से, यहाँ भी काम कर रहा है, minus M की तरह से, क्योंकि I और M, तो M तो बहुत और अच्छी बात है, यह minus M, समझ गया है, यह भी minus M, समझते रही है, बहुत उल्जा हुआ बात है, अब आप यह देखिए, जो दो निगेटिव एक दूस फिर यहाँ पे देखिए, जो यहाँ यह resonance कर सकता है, यहाँ भी resonance कर सकता है, तो इस निगेटिव का एक ही तरफ movement है, लेकिन यह जो निगेटिव है, यह दोनों तरफ minus I minus M है की नहीं है, तो जब दोनों तरफ है, जिसको हम लोग cross resonance कहते हैं, यहाँ यह cross resonance के कारान, मतलब यहाँ पे निगेटिव का magnitude कम से कम हो जाएगा, और जितना किसी charge का magnitude कम होगा, उसका stability क्या होगा, जैदा होगा, और सब में क्या है, यहाँ तो repulsion ही हो गया, यहाँ पे cable one-sided का बात होगा तो यहाँ का जो negative है, यह bidirectional distribute हो रहा है, और जितना ही bidirectional distribute हो, तो यहाँ पे जो negative charge है, वे negative charge का magnitude कम से कम होगा, समझ रहे हैं बात को, तो इस तरह से यह जो है acidic strength जदी कहा जाए, acidic hydrogen जदी कहा जाए, तो कौन सा होगा, B होगा बच्चों, तो simple way में हम लोग इतना ही कहेंगे, minus I के कारण, minus M के कारण, और main हम जदी समझने की कोशिस करें, तो stability of conjugate base, stability of NIN, तो इस तरह से इसको बार-बार सुनें, और जितना भी question हो, संभब हो, आप क्या करें, भेजें, हम परियास करेंगे, आप लोगों को fulfill करने का, समझ रहे हैं बात को, और जो भी बच्चें, उस तरह से, जैसे एक बच्चे बहुत अच्छा कमेंट किये, भगवान उसको उसी तरह का सुबुद्धी दे, समझ गे न, वो कमेंट वैसा ही करते रहे हैं, जिन्दगी भार, समझ गे, वैसा ही उसका जिन्दगी चलेगा, ठीक है बच्च